AISECT college of technical education Baikunthpur के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
Hello students, welcome to online classes of Tally. आज के सेशन में हम जानेंगे about cost centre and cost category. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कॉस्ट सेंटर एंड कैटेगरी ये जो टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा आसान है इसको समझना। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि आपके बिज़नेस में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसेस होते हैं, अलग-अलग कॉस्ट सेंटर्स को वैसे प्रॉफिट सेंटर भी कहा जाता है, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, कई ज़्यादा ब्रांचेस हैं, है ना। तो इस तरीके से आपको जैसे कुछ खर्चे जो होते हैं वो बहुत कॉमन होते हैं। कॉमन खर्चों के लिए हमको मान लीजिए एक डिपार्टमेंट में हमारा सैलरी का हमको एंट्री पास करना है, सैलरी देना है, तो एंट्री करते वक्त हमको देखिए डिपार्टमेंट तो अलग-अलग है बट सैलरी जो है एक कॉमन एक्सपेंस है, है ना, रेवेन्यू आइटम है ये ये बहुत कॉमन एक्सपेंसेस है। हमें, हमें जब सैलरी देनी होती है तो हम उसके लिए अलग-अलग एंट्रीज़ करेंगे। इससे अच्छा है कि हम एक बार में एंट्री को पास करें और डिपार्टमेंट में जैसे सैलरी जाना है तो उसके अलग-अलग रेशो या परसेंट के हिसाब से हम उसको दे सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी और सरल ऑप्शन है। आइए इसके बारे में जानते हैं। In a company or a business organization, there are various kinds of expenses. एक कंपनी में या किसी व्यावसायिक संस्था में कई अलग-अलग प्रकार के खर्चे होते हैं। There are so many different kinds of expenses may occur. यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा किसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में काफ़ी ज़्यादा खर्चों की लिस्ट होती है और ये कई प्रकार से हो सकते हैं। It depends on a particular types of business organization. Some businesses have less expenses in numbers, but in amount they could be highest or more than the other one. ये डिपेंड करता है कि आपका जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है किस प्रकार का है, ये साइज़ में कैसा है, काफ़ी बहुत बड़ा है या छोटा या मध्यम आकार का है। डिपेंड करता है कि आपके जो खर्चे हैं आप कितनी मात्रा में करते हैं। हो सकता है किसी व्यवसाय में खर्चे की जो मदें हैं वो कम है, लेकिन उसमें जो अमाउंट एक्सपेंस होता है वो कहीं ज़्यादा होता है। ये डिपेंड करता है कि आपका व्यवसाय जो है किस प्रकार का है या कंपनी जो है वो किस प्रकार की है। Some of the expenses, salary, office expenses, electricity expenses and some more which related to the various department.
कुछ कॉमन एक्सपेंसेस होते हैं जो कि किसी व्यवसाय के विभिन्न विभाग में या जो डिपार्टमेंट्स हैं या अलग-अलग ब्रांचेस होती है उसमें कॉमन होती है। ठीक है, जैसे हम देखेंगे सैलरी, तो यदि हमने सभी जगह पे एम्प्लॉयज़ रखे हैं, अब एम्प्लॉयज़ के भी अलग-अलग कैटेगरीज होती है, उसको हम आगे देखेंगे। कुछ ऑफिस एक्सपेंसेस हैं, कहीं किसी डिपार्टमेंट में ऑफिस एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं, या इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, तो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस जो है वो एक सा नहीं होगा या अलग-अलग तरीके से होगा। तो इस तरीके से कई ज़्यादा प्रकार के खर्चे होते हैं और ये विभिन्न डिपार्टमेंट से जुड़े होते हैं। This Tally option is very much useful for those organizations where are more than one or two departments, branches, different types of expenses may happen. Tally का ये ऑप्शन जो है बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है उन व्यावसायिक संगठन के लिए जहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, अलग-अलग ब्रांचेस हैं और कुछ अलग टाइप के विभाग भी होते हैं, लेकिन सभी में खर्चे जो हैं वो सेम हो सकते हैं। खर्चों की मात्रा, क्वांटिटी अलग-अलग हो सकती है, पर जो खर्चों का मद है वो सेम हो सकता है। तो चलिए हम देखते हैं इसके स्टेप्स के बारे में। देखिए, इसके मैंने स्टेप्स लिख के रखे हैं। जैसे first we have to create a new company. जैसा कि हम हर बार अपने लिए न्यू कंपनी बनाते हैं टैली पे किसी भी ऑप्शंस को रन करने के लिए, तो सबसे पहले हम न्यू कंपनी क्रिएट करेंगे। After company creation we press F11 plus F1 in accounting features. In the option we activate the both option. देखिए, जैसे ही कंपनी को हम क्रिएट कर लेंगे उसके बाद गेटवे ऑफ टैली पे जाकर F11 plus F1 press करेंगे। ये अकाउंटिंग फीचर के लिए हम यूज़ करते हैं, जहाँ पर हमें cost profit centre management display होगा। इधर पे हमें कॉस्ट सेंटर से रिलेटेड ऑप्शंस को यस करना पड़ेगा। जैसे फर्स्ट लिखा हुआ है मेंटेन कॉस्ट सेंटर्स, यस, और दूसरा ऑप्शन है main more than one payroll और cost category. These both options जो है वो हमारे एक्टिवेट होने चाहिए। नेक्स्ट है एक्टिवेट करने के बाद after above activation we see those options in masters accounts info, cost category and after centre. Cost दोनों ऑप्शंस को एक्टिवेट करने के बाद हम गेटवे ऑफ टैली पे जाकर मास्टर्स पे जाएंगे और वहाँ पे अकाउंट्स इन्फो को सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे हम देखेंगे ग्रुप और लेजर के बाद हमें कॉस्ट कैटेगरी और कॉस्ट सेंटर शो होता है। फिर इसे हमें क्रिएट करना होता है। After cost center and category making, we make some ledgers for which cost center and categories work. We can make any expenses ledger like salary, office expenses or like any other uh, direct and indirect expenses. Cost category और सेंटर्स को बनाने के बाद हम फिर लेजर्स पे जाएंगे, जिसके लिए हम कॉस्ट सेंटर और कैटेगरी को अप्लाई करना चाहते हैं। नेक्स्ट है while making the cost category we found that there are two another options. जैसे हम कॉस्ट कैटेगरी को बनाएंगे तो हमें आ, उसके नीचे हमें दो ऑप्शंस दिखाई देंगे। First is allocate revenue items and second is allocate non revenue items. Allocate revenue items for that items which are in revenue natures.
कॉस्ट कैटेगरी यदि हम रेवेन्यू आइटम्स के लिए बनाना चाहते हैं, रेवेन्यू आइटम्स वो होते हैं जो कि हम प्रॉफिट और लॉस में देखते हैं या आगम प्रवृत्ति के होते हैं, ये हमारे रेवेन्यूज आइटम कहलाते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट टैली में ये ऑप्शन जो है पहले से यस होता है, क्योंकि ज़्यादातर जो है कॉस्ट सेंटर या कॉस्ट कैटेगरी जो है रेवेन्यू आइटम्स के लिए ही बनाया जाता है। सेकेंड ऑप्शन होता है allocate non revenues item for those which are non not revenues item like capital, जो कि नॉन रेवेन्यू होते हैं जैसे कैपिटल या बैलेंस शीट की जो मदें होती हैं, फिक्स एसेट्स होती हैं, यदि आप उसके लिए कॉस्ट सेंटर या कैटेगरी का यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे एक्टिवेट करेंगे, अदरवाइज ये नो रहता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कॉस्ट कैटेगरी बनाने के बाद हम लेजर्स पे जाते हैं। लेज़र जिसके लिए हम कॉस्ट सेंटर और कैटेगरी को अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे salary, office expenses, electricity expenses या अन्य कोई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो होते हैं। Another point is that when we make ledger for the cost centre it is must that it should be applicable. जब हम लेजर्स को बनाते हैं तो वहाँ पे हमें एक ऑप्शन शो होता है जिससे हम कॉस्ट सेंटर या आर एप्लीकेबल वो दिखाई देता है, उसे हमें क्या करना होता है, उसे एक्टिवेट करना होता है। एक्टिवेट करने के बाद ही हमें ये कॉस्ट सेंटर जो है हमें अपने वाउचर्स पर शो होगा, जिसके लिए ये कॉस्ट सेंटर और कैटेगरी काम करेंगे। After ledger creation we pass the entries in the suitable voucher. Cost centre category और लेजर्स को बनाने के बाद हम इसकी एंट्रीज जो है उसके सुटेबल वाउचर पे करेंगे जो उसके लिए होगा। For reports of the cost centre and category we follow the path in below. Cost centre और कैटेगरी का रिपोर्ट्स देखने के लिए हमें गेटवे ऑफ टैली से रिपोर्ट्स पे, फिर डिस्प्ले पे, फिर स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स पे और उसके बाद कॉस्ट सेंटर पे हम जाके उसे देख सकते हैं। Here we can see the cost centres by various breakups. Cost centres को देखने के काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग तरीके होते हैं, वो अलग-अलग ब्रेकअप्स पे होते हैं। तो जब हम इसे बनाएंगे और फिर इसकी रिपोर्टिंग देखेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। और देखिए ये यहाँ पे मैंने कॉस्ट कैटेगरी और कॉस्ट या प्रॉफिट सेंटर इसके बारे में लिख दिया है। कॉस्ट कैटेगरी में हम ब्रांचेस, डिपार्टमेंट्स और या फिर डेजिग्नेशंस ले सकते हैं। ब्रांचेस में branch A, branch B, branch C etcetera इस तरीके से हमारी ब्रांचेस होगी। डिपार्टमेंट्स के लिए यदि हम बना रहे हैं तो वहाँ पर फाइनेंस, IT, HR यानी human resources, administration, purchase, sales, marketing, इस तरीके के जो विभिन्न कंपनीज के डिपार्टमेंट्स होते हैं अलग-अलग ट्रेडिंग कंपनीज के। नेक्स्ट डेजिग्नेशन, अलग-अलग एम्प्लॉयज़ जो होते हैं अलग-अलग अपने अलग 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 अपने जॉब पे होते हैं, जैसे कि मैनेजर हो गया, सीनियर मैनेजर हो गया, जूनियर मैनेजर हो गया, जैसे ब्रांच मैनेजर्स हो गए या फिर क्लर्क हो गया, सुपरवाइज़र हो गए और भी वेरियस एम्प्लॉयज़ जो होते हैं जो वहाँ पे काम करते हैं, ये उनके लिए डेजिग्नेशंस के लिए मैंने बनाया है। We make, uh, we can make some ledgers also here. We can take in, uh, salary account.
और we can make any other expenses ledger तो हम इसके लिए सैलरी लेज़र को प्रेफर करेंगे क्योंकि सैलरी जो है कॉमन होती है, यदि आप किसी ब्रांच में दे रहे हैं या किसी डिपार्टमेंट में सैलरी जा रही है या फिर डेजिग्नेशन के थ्रू तो इधर पे हम सैलरी का यूज़ करेंगे, सैलरी का लेजर्स बनाएँगे और यहाँ पर फॉर the revenue items को जो ऑप्शन है उसको हम यस करेंगे। अब हम इसको प्रैक्टिकल करके देखते हैं, बनाते हैं हमारी कॉस्ट कैटेगरी, कॉस्ट सेंटर, एक कंपनी बना लेते हैं ऑल्ट एफ थ्री से, क्रिएट कंपनी। यहाँ हम बनाएँगे कॉस्ट सेंटर के नाम से, आप जिस भी नाम से बनाना चाहें। इसके बाद मैं इसे एक्सेप्ट करा दूंगी इस तरीके से और कंट्रोल इसे एक्सेप्ट करा दिया। नेक्स्ट हम शट कर देते हैं दूसरी कंपनी को। यहाँ पर हम जाएंगे F11 press करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अकाउंटिंग फीचर पे जाना है और यहाँ से हमें कॉस्ट प्रॉफिट सेंटर और मैनेजमेंट को सेलेक्ट करके यहाँ पे मेंटेन कॉस्ट सेंटर को एप्लीकेबल करना है। Next is cost category, control A से एक्सेप्ट करा दिया। फिर हम जाएंगे अकाउंट अकाउंट्स इन्फो में और यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा कॉस्ट कैटेगरी और कॉस्ट सेंटर्स। यहाँ पे हम जाएंगे कॉस्ट कैटेगरी पे और यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हम कॉस्ट कैटेगरी यदि ब्रांचेस के लिए बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी में ब्रांचेस लेंगे, अदरवाइज हम यहाँ डिपार्टमेंट्स ले सकते हैं और डेजिग्नेशन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ब्रांच के लिए बना रही हूँ, आप डिपार्टमेंट्स के लिए बना के देख सकते हो, डेजिग्नेशंस के लिए भी बना के देख सकते हैं। तो यहाँ मैं ब्रांचेस के लिए बनाने जा रही हूँ, ब्रांचेस इस तरीके से, और मैं बाकी ऑप्शंस को बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करूँगी, इसको जैसा है वैसे ही एक्सेप्ट करा दूँगी। नेक्स्ट हमें जाना है कॉस्ट सेंटर पर। कॉस्ट सेंटर हमारे कॉस्ट कैटेगरी के अंतर्गत बनेंगे, क्रिएट। तो यहाँ पे मैं नाम ले लेती हूँ कॉस्ट कैटेगरी, जैसे आपको मेंशन हो रहा है। यदि आपका कोई कॉस्ट कैटेगरी नेम नहीं तो आप यहाँ पे प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज अभी हम ब्रांचेस को लेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ ब्रांच वन और A, branch A, this is accept. Second is branch number two और बी भी ले सकते हैं हम, एंटर। और third is our branch C, इस तरीके से एक्सेप्ट करा देंगे। अब हम जाएंगे हमारे लेजर पर, जैसे कि मैंने बताया था कि हम यहाँ पर लेंगे सैलरी को, ठीक है। तो हम सैलरी के लिए हम बना रहे हैं कि हमारे ब्रांच ए में कैसे सैलरी जा रही है, कितने मात्रा में सैलरी जा रही है, बी में कितनी जा रही है, सी में किस आ, कितनी जा रही है। इस तरीके से हम सैलरी अकाउंट को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के लिए हम पहले लेज़र पे जाएंगे और यहाँ पे सैलरी को बनाएँगे। Salary account, this is our indirect expense. और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कॉस्ट सेंटर्स आर एप्लीकेबल, ये ऑप्शन जो है यदि एक्टिवेट नहीं होगा तो हमें इस ऑप्शन का जो कॉस्ट सेंटर्स का यूज़ हम नहीं कर पाएँगे हमारे वाउचर्स पर। तो यहाँ पे हम इसको एक्टिवेट करेंगे, यस करके एक्सेप्ट करा देंगे। नेक्स्ट हम जाएँगे हमारे अकाउंट्स वाउचर पर। मान लीजिए हम पेमेंट पे ही एंट्री कर रहे हैं, तो पेमेंट जब हम करेंगे तो सबसे पहले हम कुछ अमाउंट कैश में भी डाल लेते हैं, क्योंकि यदि हम कैश में बैलेंस नहीं फिलअप करेंगे तो ये रेड में शो होगा। तो हम जाते हैं और सबसे पहले कैश पे भी कुछ बैलेंस डाल देते हैं ताकि हमारा जो बैलेंस है वो नेगेटिव ना हो। अल्टर पे जाके कैश पे जाएँगे, कुछ यहाँ पे जैसे मैं ढाई लाख रुपए डाल रही हूँ, एंटर, इस तरीके से। नेक्स्ट हम इसकी एंट्री करेंगे। यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे सैलरी अकाउंट और मान लीजिए ओवरऑल हमारी जो सैलरी सैलरी जो है वो करीबन डेढ़ लाख के आसपास जा रही है, ठीक है। एंटर करेंगे। जैसे आप एंटर करेंगे तो कॉस्ट एलोकेशन पूछ रहा है, तो कैटेगरी जो है हमारी ब्रांचेस है। ब्रांच में ब्रांच ए को सेलेक्ट करेंगे। इधर पे हमारा ए डेढ़ लाख में मान लीजिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो है वो जा रहा है ब्रांच ए में सैलरी के नाम से। नेक्स्ट है ब्रांच नंबर बी, ये यहाँ पे हमारा जो है थर्टी थाउजेंड अप्रॉक्स जा रहा है। और ब्रांच सी में ये लास्ट है तो इसे ऑटोमेटिक वो ले लेगा, कैलकुलेशन ले लेगा, क्योंकि इसके आगे और कोई ब्रांचेस हम नहीं ले रहे हैं। यदि आप यहाँ से चेंज करना चाहते हैं या फिर आपके और ब्रांचेस है तब यहाँ पे आप अमाउंट को चेंज करेंगे, अदरवाइज जो लास्ट अमाउंट बचा होगा उसको वो ले लेगा। तो seventy five, thirty and forty five is one lakh fifty thousand. इस तरीके से हमने एक्सेप्ट करा दिया है और यहाँ पे हम कैश को ले लेंगे। That's why मैंने यहाँ पे बैलेंस डाला, अदरवाइज़ ये नेगेटिव में शो करता है। तो ढाई लाख में से हमारा जो डेढ़ लाख रुपए वो सैलरी में जा रहा है अलग अलग ब्रांचेस में, और हमारा करंट बैलेंस जो है वो एक लाख रुपए दिखा रहा है। इस तरीके से हमने इसको एंटर किया है और यहाँ आप नरेशन डाल सकते हैं कि salary paid in various branches, enter और एंटर। इस तरीके से हमने इसकी एंट्री कर ली है। अब इसकी रिपोर्ट्स देखने के लिए हमें बाहर जाना पड़ेगा और रिपोर्ट्स पे हम डिस्प्ले पे जाएंगे। उसके बाद अकाउंट्स बुक पे नहीं, स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंट्स में जाएंगे। यहाँ पे आपको कॉस्ट सेंटर्स दिख रहा है, इसको आप अलग-अलग ब्रेकअप्स पे देख सकते हैं, category wise, cost centre breakup, ledger wise या ग्रुप वाइज। यदि आप लेजर वाइज देखना चाहते हैं तो हमने सैलरी के लिए बस बनाया है तो ये दिखा रहा है आपको, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर कॉस्ट सेंटर वाइज, है ना, सेंटर वाइज दिखाएगा तो आप इंडिविजुअल देख पाएंगे यहाँ पे ब्रांच ए के लिए जो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंस है।
है ना, इस तरीके से। और यदि आप कैटेगरी वाइज देखना चाहते हैं तो कैटेगरी में हमारा ब्रांच के अंतर्गत आते हैं। यदि यहाँ मोर देन वन कैटेगरी होगा, जैसे डिपार्टमेंट हो गए या फिर डेजिग्नेशंस हो गए और भी हो गए आइटम्स हो गए, तो यहाँ पर वेरियस कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पे शो होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने आज कॉस्ट सेंटर कैटेगरी को समझा। आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बजट के बारे में पढ़ेंगे। So thank you for watching this video.